हेलो डियर स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं राजीव कुमार स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो कंप्यूटर शिक्षण यूपी deled third semester के स्टूडेंट्स के लिए है। तो आज हमने जो प्रश्न लिए हैं वो 2015, 16, 18, 19 और 20 से सेलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और अतिलघु उत्तरीय प्रश्न हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। लेते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, डीटीपी का पूरा नाम क्या है? तो उत्तर है डीटीपी का पूरा नाम डेस्कटॉप पब्लिशिंग है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, डीटीपी से आप क्या समझते हैं? उत्तर है डीटीपी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जो डॉक्यूमेंट्स को पब्लिश करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं इसी के साथ, question number three. Question number three है, रोजगार संबंधी वेब पोर्टल कौन कौन से हैं? तो देखिए, रोजगार संबंधी वेब पोर्टल है Naukri dot com, freshers dot com, Monster dot com. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर लेते हैं, इंटरनेट पर भेजे जाने वाले अपशब्द को क्या कहते हैं? देखिए, हम जब इंटरनेट पर किसी अपशब्द को कोई भेजता है तो उसको क्या बोलते हैं इंटरनेट की लैंग्वेज में? तो इसका उत्तर है इंटरनेट पर भेजे जाने वाले अपशब्द को फ्लेम कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्लेम। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, मुक्त शैक्षिक डिजिटल संसाधनों का उल्लेख करो। तो उत्तर है ई बुक्स, नंबर दो web portals. E books, number दो वेब पोर्टल्स। क्वेश्चन नंबर छः, एच टी एम एल का पूरा नाम लिखें। तो देखिए, एच टी एम एल का पूरा नाम होता है hyper text markup language, hyper text markup language. ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, question number seven, C D ROM. C D ROM की फुल फॉर्म क्या होती है? Compact disc read only memory से आप क्या समझते हैं? तो इसका उत्तर है, देखिए, ये एक ऐसी स्टोरेज डिस्क होती है जिस पर सिर्फ एक बार लिखा जाता है लेकिन बार बार पढ़ा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, डीवीडी का पूरा नाम क्या है? फुल फॉर्म क्या है डीवीडी की? डीवीडी की फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए, डीवीडी की फुल फॉर्म देख लीजिए। डीवीडी की full form digital versatile disc, digital video disc ये दोनों ही होती हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर नाइन, वो मेमोरी जिसमें स्टोरेज डाटा पावर सप्लाई बंद किए जाने पर भी बना रहता है, क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? नॉन वोलेटाइल मेमोरी, ठीक है, नॉन वोलेटाइल मेमोरी। तो नॉन वोलेटाइल मेमोरी जो होती है इसमें क्या होता है कि अगर आप पावर सप्लाई ऑफ भी कर दो तब भी डाटा सेव रहता है, इसको बोलते हैं नॉन वोलेटाइल मेमोरी। ओके, अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर दस, आईएसपी का पूरा नाम लिखिए। देखिए आईएसपी का पूरा नाम क्या है? Internet service provider, internet service provider. तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का मतलब है, जैसे आप देख लो आपका एयरटेल का इंटरनेट है, जो एयरटेल की सर्विस ले रहे हैं आप, ठीक है, या बीआई की सर्विस ले रहे हैं, या किसी और जियो की सर्विस ले रहे हैं, जितने भी ये सब क्या है, ये सर्विस प्रोवाइडर है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पेन ड्राइव क्या है? पेन ड्राइव क्या होता है देखिए, ठीक है, तो उत्तर है ये एक इलेक्ट्रॉनिक मेमोरी डिवाइस है जिसे कंप्यूटर के यूएसबी से जोड़कर उपयोग किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह, डेस्कटॉप क्या होता है? उत्तर, डेस्कटॉप कंप्यूटर का स्क्रीन होता है जो कंप्यूटर चालू होने के पश्चात दिखाई देता है, ठीक है। जो कंप्यूटर स्क्रीन है उसी को डेस्कटॉप कहते हैं, जिस पर सारे आइकन्स आपके रहते हैं और जिस पर वर्क करना होता है आप उसी को ओपन करके वर्क करना शुरू कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, कीबोर्ड पर बटन दबाने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? जो कीबोर्ड हमारा होता है, जब हम उस पर कोई भी की प्रेस करते हैं तो उसको टेक्निकल लैंग्वेज में क्या बोलेंगे, कंप्यूटर की लैंग्वेज में क्या बोलेंगे? तो उत्तर है कीबोर्ड पर बटन दबाने की प्रक्रिया को की स्ट्रोक, क्या कहते हैं? की स्ट्रोक कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह, आधुनिक कंप्यूटर विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? देखिए मॉडर्न कंप्यूटर साइंस का जो जनक है वो कौन है? तो उत्तर है एलन ट्यूरिंग को आधुनिक कंप्यूटर विज्ञान का जनक कहते हैं, ठीक है। आगे अगले प्रश्न पे, प्रश्न नंबर पंद्रह, यूपीएस का पूरा नाम क्या है? तो यूपीएस का पूरा नाम क्या है? Uninterrupted power supply, ठीक है। यूपीएस का मतलब जो कंप्यूटर में यूपीएस होता है जिससे हम कंप्यूटर को पावर सप्लाई देते हैं उसको यूपीएस बोलते हैं। UPS means uninterrupted power supply. Uninterrupted power supply इसको क्यों बोलते हैं? क्योंकि जब हम कंप्यूटर पर काम कर रहे होते हैं तो पावर सप्लाई ऑफ होने के बावजूद भी जो उसका यूपीएस होता है उसमें एक बैटरी होती है जो दस पंद्रह मिनट तक के लिए स्टोरेज रखता है कंप्यूटर में, ताकि हमने जो कंप्यूटर पर काम किया है अगर हमको कोई डाटा है जो सेव कर सकें, ठीक है, और उसको प्रॉपर तरीके से बंद कर सकें, तो इसलिए उसको बोलते हैं अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, ठीक है।
प्रश्न नंबर सोलह, भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी का नाम बताइए। देखिए इंडिया की, ये कह रहे हैं इंडिया की, किसकी? इंडिया की, भारत की। तो भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी का नाम टीसीएस है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस है, ठीक है। अगला प्रश्न लीजिए, प्रश्न नंबर सत्रह, किसी दो वेब ब्राउजर का नाम लिखो। देखिए पहला वेब ब्राउज़र है गूगल, दूसरा है मोजिला फायरफॉक्स, ये दो वेब ब्राउज़र है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह है जीपीआरएस का फुल फॉर्म क्या है? तो उत्तर है जीपीआरएस का फुल फॉर्म है general packet radio services, general pocket packet radio services, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, यूआरएल का पूरा नाम क्या है? यूआरएल का पूरा नाम क्या है? डबल लिख गया है, ठीक है। तो उत्तर है यूआरएल का पूरा नाम है uniform research locator, uniform research locator इस क्या है, यूआरएल का पूरा नाम है, ओके। और ये अंतिम प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस, आईपी एड्रेस क्या होता है? तो उत्तर है एक ऐसी विशेष संख्या जो इंटरनेट का पता होती है आईपी एड्रेस कहलाती है। क्या कहलाती है? आईपी एड्रेस कहलाती है। देखिए आईपी एड्रेस जो होता है वो इंटरनेट का होता है, तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्टेटिक आईपी, ठीक है, स्टेटिक आईपी, एक होता है डायनामिक आईपी। जो डायनामिक आईपी होता है वो तो बदलता रहता है, स्टेटिक आईपी आपका नहीं बदलता है। जैसे मैं बता रहा हूँ अभी हमारे यहाँ paper चल रहे हैं, तो वहाँ पर हम हमारा जो क्वेश्चन paper है वो ऑनलाइन आता है। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने सबसे पहले हमारा कॉलेज का स्टेटिक आईपी लिया, मांगा हमसे, हमारा जो इंटरनेट लगा हुआ है उसका स्टेटिक आईपी मांगा उन्होंने, और उन्होंने पोर्टल हमको दिया, पोर्टल पे हमने रजिस्ट्रेशन किया। तो स्टेटिक आईपी उन्होंने क्यों मांगा? क्योंकि वो जो पोर्टल है उनका ऑनलाइन जहाँ क्वेश्चन paper आता है वो हमारे स्टेटिक आईपी पर ही लॉगिन होगा, समझ रहे हैं ना। ये किस लिए है? सेफ्टी की दृष्टि से, सुरक्षा की दृष्टि से, कि हमारे पोर्टल पे, हमारा जो कॉलेज का पोर्टल है उस पर ऑनलाइन paper आता है तो वो हमारे कॉलेज में ही लॉगिन हो सकता है, हमारे इसी स्टेट उसका जो इंटरनेट चलेगा वो हमारे कॉलेज के स्टेटिक आईपी से ही चलेगा। अगर इसके अलावा कोई भी स्टेटिक आईपी चेंज हुआ तो वो पोर्टल लॉगिन ही नहीं होगा। तो ये क्या है, सुरक्षा की दृष्टि से कि paper लीकेज ना हो जाए। अगर हमारा पोर्टल कोई और कॉलेज में लॉगिन कर लेगा कहीं और किसी जगह तो हमारा paper लीक हो जाएगा, इसलिए वो स्टेटिक आईपी से पोर्टल को लॉगिन कराते हैं। तो उससे क्या होता है कि जिस कॉलेज में paper जाना है उसी कॉलेज में वो पोर्टल उसी इंटरनेट से लॉगिन होगा, दूसरे स्टेटिक आईपी से लॉगिन नहीं होगा, ठीक है। तो ये स्टेटिक आईपीज होते हैं और ये हर किसी इंटरनेट का अपना एक एड्रेस होता है, ठीक है। अगर किसी से इससे क्या है, अगर कोई उन्होंने ऐसी वेबसाइट खोली है जो प्रतिबंधित है तो पता लग जाएगी कहाँ से खोली है, किस आईपी एड्रेस से खोली है, ठीक है। दोस्तों ये बीस क्वेश्चन थे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको पढ़ लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा। और आप जानते हो तीन जुलाई से पेपर हैं आप लोगों के, उससे आगे से हैं, ठीक है, पाँच से हैं, तो इसकी तैयारी कर लीजिए, छः से हैं आपके, ठीक है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।